Hello students, welcome to E1 education YouTube channel. Students, आज हम उपस्थित हैं आपके लिए लेकर एक और important online GK question test series. ये क्वेश्चन टेस्ट सीरीज काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो इस क्वेश्चन टेस्ट सीरीज को पूरी देखिएगा और बड़े ही ध्यान से देखिएगा। प्रत्येक क्वेश्चन को हम डिटेल में भी डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज की question test series. Test series का पहला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर। स्टूडेंट्स, आपको बताना है निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प परिक्रमा में उपग्रहों को स्थापित करने के लिए प्रयोग किए जाने वाला प्रक्षेपण यान नहीं है। स्टूडेंट्स, आपकी स्क्रीन पर चार ऑप्शन हैं। चारों ऑप्शनों में से अपना राइट आंसर चुनकर आप हमें कमेंट बॉक्स में आंसर कर सकते हैं। आंसर करने के लिए आप क्वेश्चन नंबर और ऑप्शन का प्रयोग कर सकते हैं। प्रत्येक क्वेश्चन के लिए आपको पाँच सेकंड का समय दिया जाएगा। समय समाप्त होने के बाद प्रत्येक क्वेश्चन को हम डिटेल में भी डिस्कस करेंगे। चलिए स्टूडेंट्स, आपका समय शुरू होता है अब से। टाइम ऑफ फ्रेंड, आपका राइट आंसर हो जाएगा option number B, G sat eight. चलिए फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन को डिटेल में जान लेते हैं। जी सैट एट भारत का संचार उपग्रह है, जबकि शेष तीनों प्रक्षेपण यान हैं। इस क्वेश्चन से इतनी महत्वपूर्ण जानकारी हमें मिलती है। Question number next, remote sensing lunar उपग्रह चंद्रयान फर्स्ट को किस वर्ष में प्रक्षेपित किया गया था? टाइम ऑफ फ्रेंड्स, आपका right answer option number B 2008। चलिए फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन को डिटेल में जान लेते हैं। रिमोट सेंसिंग लूनर उपग्रह चंद्रयान फर्स्ट को 22 अक्टूबर 2008 को चंद्रयान पर भेजा गया था। यह यान P S L B C eleven के द्वारा प्रक्षेपित किया गया था। इस क्वेश्चन से इतनी महत्वपूर्ण जानकारी हमें मिलती है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, पहले भारतीय अंतरिक्ष यान ने अपने डैश प्रयास में मंगल ग्रह की कक्षा में प्रवेश किया। टाइम ऑफ फ्रेंड्स, आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, प्रथम प्रयास में। चलिए फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन को डिटेल में जान लेते हैं। मंगलयान भारत का प्रथम मंगल अभियान है। वस्तुतः यह भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन की एक महत्वाकांक्षी परियोजना है। इस परियोजना के अंतर्गत 5 नवंबर 2013 को मंगल ग्रह की परिक्रमा करने हेतु एक उपग्रह आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा स्थित सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से ध्रुवित किया गया था। इसका प्रक्षेपण P S L V C twenty five द्वारा सफलतापूर्वक किया गया था। इस क्वेश्चन से इतनी महत्वपूर्ण जानकारी हमें मिलती है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, डैश कक्षा में एक अंतरिक्ष स्टेशन नहीं था।
टाइम अप फ्रेंड्स, आपका राइट आंसर हो जाएगा option number D boys first. चलिए फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन को डिटेल में जान लेते हैं। बॉयज फर्स्ट ब्रह्म और प्रणाली के अध्ययन हेतु नासा द्वारा सितंबर 1977 में प्रक्षेपित अंतरिक्ष मिशन है। इन विकल्पों में से तीन विकल्प अंतरिक्ष स्टेशन है जबकि बॉयज नहीं है। इस क्वेश्चन से इतनी महत्वपूर्ण जानकारी हमें मिलती है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, नासा का मुख्यालय कहाँ है? टाइम ऑफ फ्रेंड्स, आपका राइट आंसर हो जाएगा option number B Washington. Question number next, NASA अंतरिक्ष कार्यक्रम और डैश अनुसंधान के लिए उत्तरदायी है। टाइम ऑफ फ्रेंड्स, आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी एरोनॉटिक्स। चलिए फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन को डिटेल में जान लेते हैं। नासा, नासा की फुल फॉर्म हो जाएगी national aeronautics and space administration. सामान्यतः अंतरिक्ष कार्यक्रम एवं एरोनॉटिक्स हेतु संयुक्त राज्य अमेरिका सरकार की एक शाखा है। इसका मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में स्थित है। इसकी स्थापना 29 जुलाई उन्नीस सौ अट्ठावन को की गई थी। इस क्वेश्चन से इतनी महत्वपूर्ण जानकारी हमें मिलती है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, डैश पहला उपग्रह था जिसे अमेरिका द्वारा उन्नीस सौ अट्ठावन में प्रक्षेपित किया गया था। टाइम ऑफ फ्रेंड्स, आपका राइट आंसर हो जाएगा option number D explorer first. चलिए फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन को डिटेल में जान लेते हैं। एक्सप्लोरर फर्स्ट संयुक्त राज्य अमेरिका द्वारा प्रक्षेपित पहला उपग्रह था। इसका प्रक्षेपण उन्नीस सौ अट्ठावन में अंतर्राष्ट्रीय भूभौतिकी वर्ष में भाग लेने के हिस्से के तौर पर किया गया था। इस क्वेश्चन से इतनी महत्वपूर्ण जानकारी हमें मिलती है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, मानव रहित उपग्रह का पहला सफल कक्षीय प्रक्षेपण डैश के द्वारा किया गया था। टाइम ऑफ फ्रेंड्स, आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सोवियत संघ। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, दुनिया का पहला कृत्रिम उपग्रह जो तिरासी पॉइंट साठ किलोग्राम के एक बीच बॉल के आकार का था, किसने लॉन्च किया था?
टाइम ऑफ फ्रेंड्स, आपका right answer option number C Soviet संघ। चलिए फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन को भी डिटेल में जान लेते हैं। मानव रहित उपग्रह का पहला सफल कक्षीय प्रक्षेपण तत्कालीन सोवियत संघ द्वारा किया गया था। स्पुतनिक फर्स्ट रूस द्वारा प्रक्षेपित पृथ्वी का पहला कृत्रिम उपग्रह था। इसे वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में प्रक्षेपित किया गया था। यह तिरासी पॉइंट छः जीरो किलोग्राम का एक गेंद के आकार का था। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, अंतरिक्ष से सौर ऊर्जा कण किस रोबोटिक अंतरिक्ष यान से लाया गया था? टाइम ऑफ फ्रेंड्स, आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए जेनेसिस। चलिए फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन को डिटेल में जान लेते हैं। जेनेसिस नासा द्वारा प्रक्षेपित अंतरिक्ष यान था, जिसका उद्देश्य अंतरिक्ष से सौर ऊर्जा कणों के नमूने लाना था। यह अंतरिक्ष से सौर वायु के नमूने लाया था। इसे वर्ष 2001 में डेल्टा सेकंड 7326 रोबोट द्वारा छोड़ा गया था। इस क्वेश्चन से इतनी महत्वपूर्ण जानकारी हमें मिलती है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा एक उपग्रह सेवा प्रदाता है? टाइम ऑफ फ्रेंड्स, आपका राइट आंसर हो जाएगा नंबर बी इंटेलसैट। चलिए फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन को डिटेल में जान लेते हैं। इंटेलसैट यानी international telecommunication satellite organisation ITSO। Intelsat एक उपग्रह सेवा प्रदाता है। इस क्वेश्चन से इतनी महत्वपूर्ण जानकारी हमें मिलती है। Question number next, youth sat है एक डैश। टाइम ऑफ फ्रेंड्स, आपका right answer option number B उपग्रह। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, तीसरी पीढ़ी की उस एंटी टैंक मिसाइल का नाम क्या है जिसका राजस्थान में डीआरडीओ द्वारा सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया था? टाइम ऑफ फ्रेंड्स, आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी नाग। चलिए फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन को भी डिटेल में जान लेते हैं। नाग डीआरडीओ द्वारा दागो और भूल जाओ की तर्क पर विकसित तीसरी प्रणाली की एक एंटी टैंक भेदी मिसाइल है। इसके भूमि संस्करण की मारक क्षमता 500 मीटर से 4 किलोमीटर तक है। इस क्वेश्चन से इतनी महत्वपूर्ण जानकारी हमें मिलती है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, डीआरडीओ द्वारा रुस्तम सेकंड किस प्रयोजन के लिए विकसित किया गया है?
टाइम ऑफ फ्रेंड्स, आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, मानव रहित लड़ाकू हवाई वाहन। चलिए फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन को भी जान लेते हैं। डीआरडीओ द्वारा निर्मित रुस्तम सेकंड मानव लड़ाकू हवाई वाहन है। यूसीएबी यानी अनमैन्ड कॉम्बैट एयर व्हीकल परियोजना हेतु इसका विकास किया गया है। इस क्वेश्चन से इतनी महत्वपूर्ण जानकारी हमें मिलती है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, भारत की लंबी दूरी की मिसाइल में से कौन सी पहली बहुलक्ष्य मिसाइल है? टाइम ऑफ फ्रेंड्स, आपका राइट आंसर हो जाएगा option number A, Akash missile. Question number next, dash एक भारतीय हल्के लड़ाकू विमान का नाम है। टाइम ऑफ फ्रेंड्स, आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, तेजस। चलिए फ्रेंड्स, क्वेश्चंस को डिटेल में जान लेते हैं। डीआरडीओ द्वारा निर्मित आकाश मिसाइल सतह से हवा में यानी एसएएम में मार करने वाली माध्यम दूरी की बहुलक्ष्य मिसाइल है। टेस्ट सीरीज का अगला क्वेश्चन, भारत का पहला विमान वाहक पोत आईएनएस विक्रांत सेना से कब सेवा मुक्त किया गया? टाइम ऑफ फ्रेंड्स, आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, उन्नीस सौ सत्तावन। चलिए फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन को डिटेल में जान लेते हैं। भारत का पहला विमान वाहक पोत आईएनएस विक्रांत जो 4 मार्च 1961 को भारतीय नौसेना में शामिल हुआ था, 31 जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन को सेवा मुक्त कर दिया गया। इस क्वेश्चन से इतनी महत्वपूर्ण जानकारी हमें मिलती है। Question number next, INS Arihant निम्नलिखित में से क्या है? टाइम ऑफ फ्रेंड्स, आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पनडुब्बी। Question number next, HAL द्वारा डिजाइन किया गया भारत का पहला स्वदेशी विमान कौन सा है? टाइम ऑफ फ्रेंड्स, आपका right answer option number B, H T second. Question number next, Bharat में पहली बार जीएसएलवी का इस्तेमाल कब किया गया था?
टाइम ऑफ फ्रेंड्स, आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 2001। चलिए फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन को डिटेल में जान लेते हैं। पहली बार जीएसएलवी का इस्तेमाल वर्ष 2001 में किया गया था। भूस्थिर उपग्रह प्रक्षेपण यान उपग्रहों को पृथ्वी की भूस्थिर कक्षा में प्रक्षेपित करने में मदद करते हैं। इस क्वेश्चन से इतनी महत्वपूर्ण जानकारी हमें मिलती है। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपके लिए यूजफुल हो, आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिएगा और इसी तरह की इंपॉर्टेंट वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। चलिए दोस्तों, हम मिलते हैं तुमसे अगली वीडियो में इसी उत्साह और उमंग के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।